Mariana trench इतना गहरा और विशाल है कि इसके बारे में बहुत कम खोज की जा सकी है। तो चलिए इस video में जानते हैं Mariyana trench में पाए जाने वाले कुछ अजीबोगरीब जीवों के बारे में। तो चलिए video को शुरू करते हैं। दसवें नंबर पर बात करेंगे हम बरेली मछली के बारे में। बरेली मछली ढाई हजार फीट की गहराई में पानी में रहती है। इससे ज्यादा कमाल की मछली आपने कभी नहीं देखी होगी। इस मछली की खासियत इसका सिर है। इसका सिर पारदर्शी होता है। हाँ, आप इसके सिर के माध्यम से देख सकते हैं। वैज्ञानिकों के अनुसार पारदर्शी सिर होने के कारण यह मछली गहरे समुद्र में अधिक से अधिक धूप एकत्रित कर सकती है। यही वजह है कि इस मछली को गहरे समुद्र में रहने वाले दूसरे जीवों से बेहतर शिकारी माना जाता है। बरेली मछली के पारदर्शी सिर के अंदर आपको दो और आंखें मिलेंगी जो ऐसी दिखती हैं जैसे वे ऊपर की ओर देख रही हों। वैज्ञानिकों का दावा है कि अंदर की इन आंखों से ये अंधेरे में भी दूसरे जीवों की रूपरेखा देख सकती है। खैर, काफी खोजबीन के बाद भी इस मछली के प्रजनन की विधि और इसके जीवन चक्र की कोई खास जानकारी नहीं मिल पाई है। नौवें नंबर पर बात करेंगे हम गोबलिन शार्क के बारे में। गोबलिन शार्क दुनिया की सबसे डरावनी मछलियों में से एक है। समुद्र की करीब चार हजार फीट की गहराई में रहने वाली यह मछली आसानी से नजर नहीं आती है, लेकिन यह मछली देखने में इतनी भयानक दिखती है कि लोग इसे डेविल फिश भी कहते हैं। इसके मुख का अग्रभाग इस प्रकार निकला हुआ है कि ऐसा प्रतीत होता है कि यह अपने साथ तलवार लिए हुए है। इतना ही नहीं, इसके दांत भी काफी मजबूत और नुकीले होते हैं जो किसी को भी पीस कर रख सकते हैं। जबकि सामान्य शार्क का रंग ज्यादातर ग्रे होता है, वहीं गोब्लिन शार्क का रंग हल्का गुलाबी होता है। अजीब बात यह भी रही है कि यह खतरनाक जीव गुलाबी रंग का भी हो सकता है। साइंटिस्ट का मानना है कि ये डेविल फिश करीब अठारह फीट यानी पांच मीटर तक लंबी हो सकती है। इसके अलावा वैज्ञानिक अभी भी इस जीव पर शोध कर रहे हैं। आठवें नंबर पर बात करेंगे हम डीप सी हैचेट फिश के बारे में। आपने कुल्हाड़ी जरूर देखी होगी, लेकिन क्या आपने कभी मछली को कुल्हाड़ी की तरह देखा है? खैर, Mariyana trench में आपको हैरान करने के लिए बहुत कुछ है। हैचेट फिश बिल्कुल कुल्हाड़ी की तरह दिखती है, जो कि एक खौफनाक Mariyana trench फिश है। आपको विश्वास नहीं होगा, इस मछली की चालीस से ज्यादा प्रजातियां समुद्र में पाई जाती हैं। इन मछलियों का शरीर इस प्रकार चमकता है कि यह चमकदार धातु से बनी होती हैं। हैचेट फिश का आकार छह इंच तक का हो सकता है। वैसे छोटी होने के बावजूद ये मछली समुद्र के करीब पाँच हजार फीट की गहराई में रहती है। यह आश्चर्यजनक है कि इन मछलियों ने पानी के इतने दबाव को कैसे अवशोषित किया होगा। हैचेट फिश की एक और खासियत यह है कि ये बायोल्यूमिनेसेंट है, यानी ये मछली अंधेरे में भी चमकती है। इनकी मदद से ये शिकारियों को आसानी से बेवकूफ बना सकता है। सातवें नंबर पर बात करेंगे हम ज़ोंबी कीड़ा के बारे में। इसको देखकर ऐसा लगता है जैसे Mariyana trench के अंदर कोई लाश मिली हो। यह एक ऐसा कीड़ा जरूर है जो कभी नहीं मरता है, इसीलिए इसका नाम ज़ोंबी वर्म रखा गया है, जिसका नाम एक हड्डी खाने वाला कीड़ा भी है, क्योंकि यह कीड़ा जीवों की हड्डियां खाने के लिए मशहूर है। हाँ, उन्हें बड़ी से बड़ी व्हेल की भी हड्डियां खाने में कोई दिक्कत नहीं होती। खैर, वे मरे हुए प्राणियों की हड्डियां खाते हैं। ये इन हड्डियों पर एक तरह का तेजाब डाल देते हैं जिससे उनकी हड्डियां गल जाती हैं और फिर इन्हें आसानी से निगल जाते हैं।
ज़ोंबी कीड़े अपने शरीर को पेड़ की शाखाओं की तरह चारों ओर फैलाते हैं, जो एक तरह से उनके फेफड़ों की तरह काम करते हैं। इनकी मदद से ये कीड़े आसपास के पानी में घुली ज्यादा से ज्यादा ऑक्सीजन को इकट्ठा करते हैं और चैन की सांस लेते हैं। छठवें नंबर पर बात करेंगे हम ग्रेनेडियर मछली के बारे में। ग्रेनेडियर मछली का नाम रेटल फिश भी है। इसे देखकर आप समझ सकते हैं कि इसे यह नाम क्यों मिला है। इसकी पूंछ ठीक पीछे के एक सिरे पर समाप्त होती है, बिल्कुल चूहे की पूंछ की तरह। अगर इसकी लंबाई की बात करें तो ये पांच फीट तक लंबे हो सकते हैं। ग्रेनेडियर मछली समुद्र में करीब सात हजार मीटर की गहराई में रहती है। किसी भी Mariyana trench जानवर के लिए इतनी गहराई में रहना बहुत मुश्किल है, क्योंकि पानी के नीचे अत्यधिक दबाव को संभालना बिल्कुल भी आसान नहीं होता है। ऊपर से यहाँ प्रकाश का कोई निशान नहीं है। ऐसे में ऐसे हालात में रहने वाली ये मछलियाँ किसी को भी हैरान कर सकती हैं। पांचवें नंबर पर बात करेंगे हम शिकारी ट्यूनिकेट के बारे में। कुछ जेलीफिश या पारदर्शी गुब्बारों की तरह दिखते हैं, जिन्हें किसी ने समुद्र की गहराई में छोड़ दिया है। Mariyana trench जीवों की खोज के दौरान हंटर ट्यूनिक की खोज की गई थी। इस जीव को देखकर ऐसा लगता है जैसे इसने समुद्र की भूमि में लंगर गाड़ दिया हो। इसका मुंह जो बाहर की ओर गोल होता है, इसका मुंह प्रायः खुला रहता है जब तक कोई छोटा जीव आकर उसमें फंस ना जाए। फंसे हुए शिकार को खाने के बाद यह मुंह खोलकर वापस बैठ जाता है और नए शिकार का इंतजार करता है। इसकी शिकार शैली कुछ मांसाहारी पौधों के समान होती है। चौथे नंबर पर बात करेंगे हम मारियाना स्नेल फिश के बारे में। मारियाना स्नेल फिश का दूसरा नाम घोस्ट फिश है। ऐसा इसीलिए क्योंकि झुंड में जब भी कोई मछली किसी पर हमला करती है तो ऐसा लगता है जैसे ढेर सारे सफेद भूत मिलकर किसी को डरा रहे हों। वैज्ञानिकों के मुताबिक यह मछली करीब छब्बीस हजार फीट गहरे पानी में रहती है और माना जाता है कि यह Mariyana trench बॉटम जीव वाली इकलौती मछली है। मारियाना स्नेल फिश का एक बड़ा सिर, छोटी आंखें और एक शल्कहीन शरीर होता है। इस प्रजाति के टैडपोल की तरह ही दो पंख होते हैं। पंखों की तरह माने जाने वाले ये बहुत नाजुक होते हैं और इन्हें आसानी से तोड़ा जा सकता है। आश्चर्यजनक है कि ये मछली इतने नाजुक पंखों के साथ पानी के खतरनाक दबाव में कैसे जीवित रह सकती है। तीसरे नंबर पर बात करेंगे हम टेलीस्कोप ऑक्टोपस के बारे में। अब जरा इस अनोखे ऑक्टोपस से मिलिए। ये Mariyana trench में करीब 6000 फीट की गहराई तक पाए जाते हैं। वैसे तो ये टेलीस्कोप ऑक्टोपस बहुत छोटे होते हैं, इनका साइज महज आठ इंच के आसपास होता है। वैज्ञानिकों का मानना है कि ऑक्टोपस की इस प्रजाति का संबंध ग्लास ऑक्टोपस से है। इस ऑक्टोपस को टेलीस्कोप नाम इसीलिए मिला क्योंकि इसकी आंखें बिल्कुल लंबी टेलीस्कोप की तरह दिखती हैं। बाहर की ओर दिखने वाले आंखें घूम सकती हैं और एक बार में ऑक्टोपस को समुद्र का एक विस्तृत क्षेत्र दिखा सकती हैं। ऐसी आंखें आज तक दुनिया की किसी और प्रजाति में नहीं देखी गई हैं। यकीनन टेलीस्कोप ऑक्टोपस अपने आप में अनोखा है, जबकि ऑक्टोपस की बाकी प्रजातियां समुद्र की सतह पर रेंगती रहती हैं और जब उसे खाना मिल जाता है तो वह उसे पकड़ लेती हैं। वहीं ये ऑक्टोपस समुद्र के ऊपर और नीचे मंडराते रहते हैं। यही कारण है कि इन्हें Mariyana trench की गहराई बहुत पसंद है।
दूसरे नंबर पर बात करेंगे हम लियोप्लूरोडॉन के बारे में। अब तक हमने जितने भी जीवों की बात की वे आज भी जीवित हैं, लेकिन Mariyana trench में ऐसे जीव भी रहे हैं जो इस समय मौजूद नहीं हैं, लेकिन उनके जमाने में डर का दूसरा नाम हुआ करता था। ऐसे विलुप्त प्राणी का एक नाम लियोप्लूरोडॉन भी है। यह एक मांसाहारी समुद्री सरीसृप था जो डायनासोर के समय में समुद्र पर राज करता था। आपको विश्वास नहीं होगा, लियोप्लूरोडॉन की लंबाई लगभग 9 फीट हुआ करती थी। वैज्ञानिकों का मानना है कि इसके 4 पेडल थे जो इसे पानी में तेज गति से तैरने में मदद करते थे। यही कारण था कि यह जीव लंबी दूरी बड़ी आसानी से तय कर लेता था। शिकार पर हमला करने की उसकी रफ्तार भी काफी तेज थी। पलक झपकते ही ये अपने शिकार को पकड़ लेते और बड़े ही हिंसक तरीके से चबा जाते थे। वैज्ञानिकों का मानना है कि वे अपने लंबे थूथन की मदद से अपने शिकार को सूंघकर पहचान लेते थे। हालांकि उनकी नजर बहुत अच्छी थी। इसका मतलब है कि अंधेरे Mariyana trench में वे बड़ी आसानी से शिकार कर लेते थे। खैर, अन्य सरीसृपों से भोजन के लिए होड़ के कारण ये जीव धीरे धीरे विलुप्त हो गए हैं। पहले नंबर पर बात करेंगे मेगालोडन के बारे में। ऐसा माना जाता है कि आज तक के महासागर के इतिहास में मेगालोडन से ज्यादा भयानक हिंसक जीव कोई नहीं है। हालांकि ये प्रजाति भी लियोप्लूरोडन की तरह विलुप्त हो चुकी है, फिर भी लोगों का मानना है कि मेगालोडन अभी भी जीवित है और Mariyana trench की गहराई में रहता है। समय समय पर इस विशालकाय शार्क को लोगों के देखे जाने की खबरें भी आती रही हैं। वैज्ञानिकों के अनुसार मेगालोडन करीब 26 लाख साल पहले विलुप्त हो चुका है। यह शार्क करीब 60 फीट यानी करीब 18 मीटर लंबा हुआ करती थी। अब आप आकार से ही इसके डर का अंदाजा लगा सकते हैं और इसका वजन करीब 100 टन हुआ करता था। हालांकि इतने बड़े शरीर को भूख उसी तरह महसूस हुई। मेगालोडन जब समुद्र पर राज करता था उस समय धरती बहुत गर्म हुआ करती थी। ऐसा वातावरण इन मछलियों के लिए सबसे अनुकूल था, लेकिन धीरे धीरे धरती ठंडी होने लगी। अपने अनुकूल तापमान में ये मछलियां समुद्र के गर्म क्षेत्रों में विचरण करने लगी। यहाँ तापमान ठीक था, लेकिन पर्याप्त भोजन नहीं था। भोजन की कमी के कारण वे एक दूसरे को खाने लगे और एक समय ऐसा आया जब उनका अस्तित्व धीरे धीरे समाप्त हो गया। तो दोस्तों, आप लोगों को ये वीडियो कैसा लगा? पसंद आए इसे लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो हमारे चैनल facts creator ji को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन भी दबा दें।